हेलो एब्रीवन आप सभी का सुवागत्य आपके अपने यूट्यूब चैनल विशाल गौतम से 183 पर आज हैं 1 अगस्त 2023 और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 1 अगस्त 2023 के डेली करें इंटरफियस के कुछ इंपोडेंट कुश्यंज अगर आप किसी भी अग्याम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफी अदा इंपोडेंट रहने वाली है और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वेल आइकन को भी ओल पर प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ और आप उस वीडियो को सबसे पहले देख पाएं और आज की इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीगराम चैनल पर मिल जाएगी और इस टेलीगराम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के description में मिल रहेगा आप वहाँ से इस टेलीगराम चैनल को जोइन कर सकते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा द्यान से देखिए क्योंकि इस वीडियो के लाश्मे मैं आपसे question भी पूछूँगा और उस question का सही answer आपको comment में बताना है तो चलिए चलते हैं आज के अपने topic की ओर पहला question है एशिया युवा और जूनियर वेट लिप्टिंग चैंपिंशिप दोई या तेज का आयोजिन किस राजिमें किया जा रहा है और इस question का सही answer है option है उत्तर पदेश में तो एशिया युवा और जूनियर वेट लिप्टिंग चैंपिंशिप दोई या तेज का आयोजिन कहा किया जा रहा है उत्तर पदेश में इसका उद्गाटन केंद्रिय मंत्री अनुराक से ठाकुर ने किया और इस चैंपिंशिप का आयोजिन भारत में पहले बार होगा अब उत्तर पदेश जो राज्य है इसकी राजधनी क्या है लखनौ और मुख्यमंत्री कौन है योगी आदतनात और उत्तर पदेश की राजपल कौन है आनंदी बेन पटेल नेस question है हाल ही में केरल स्टार्टप मिशन ने फिंटे की स्टार्टप को बढ़ावा देने के लिए किस के साथ समझोता किया है और इस question का सई आंसर है option A IFSTA के साथ तो हाल ही में केरल स्टार्टप मिशन ने फिंटे की स्टार्टप को बढ़ावा देने के लिए IFSDA के साथ समझोता किया है केरन इस्टार्टप मिशन ने Fintech स्टार्टप को बढ़ावा देने के लिए अंतरराश्टिय वित्ती सिवा केंदर प्राद करर यानि International Financial Service Center Authority के साथ तीन साल का समझोता किया है और इसका उदेश्य, उबरती, फिट नेक और टेक फिन फर्मों को मजबूत करना है Next Question है हाल ही में अदानी Transmission Limited ने अपना नाम बदल कर क्या कर लिया है और इस Question का सही अंसर है Option C अदानी Energy Solutions Limited तो हाल ही में अदानी Transmission Limited ने अपना नाम बदल कर क्या कर लिया है अदानी Energy Solutions Limited Next Question है कौन सी राज्य सरकार सभी 75 जिलों को शामिल करने के लिए बाल स्रमिक विद्या योजना का विश्तार करेगी और इस Question का सही अंसर है Option C उत्तर पदेश तो उत्तर पदेश राज्य सरकार सभी 75 जिलों को शामिल करने के लिए बाल स्रमिक विद्या योजना का विश्तार करेगी उत्तर पदेश सरकार राज्य के सभी 75 जिलों में बाल स्रमिक विद्या योजना यानि Child Labor Education Plan का विश्तार करने पर विचार कर रही है एस योजना का विद्धेश कामकाजी बच्चों को उनकी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रत करने के लिए उनकी आय की भरपाई करके बाल स्रम को समाप्त करना है और एस योजना के तहट 8-18 वर्स की आयू के बीच के कामकाजी लड़के और लड़किया एक हजार रुपे और 1200 रुपे मासिक प्राप्त करने के हगदार होंगे नेक्ट कुशन है बहायखला रेलवे स्टीशन किस राज या कीन सासित पदेश में है और इस कुशन का सही आंसर हो जाएगा ओप्शन A महाराष्ट में तो बहायखला रेलवे स्टीशन कहाँ पर है महाराष्ट राजी में है पांच साल के पुनर स्थापन प्रयासों के बहाद 179 साल पुराने मद्ध मुंबई में रेलवे स्टीशन को साफधानी पोरवक पुनर जीवित किया गया है इस उलेखनी उप्लदी के कारड इस रेलवे स्टीशन को यूनेस को द्वारा प्रतिश्ठित एशिया प्रशान सांस्करतिक विरासत पुरसकार से सम्मानित किया गया है अब आपसे question में ये भी पूछ रकता है कि किस railway station को यूनेस को द्वारा पतिष्टित एशिया प्रशान्त सांसकरातिक विरासत कुर्सकार से सम्मानित किया गया है और आपका question सही क्या हो जाएगा भाय खला railway station को और जो कि ये माराष्ट राज्य में है हम माराष्ट जो राज्य है इसकी राजधानी किया है मौंबई माराष्ट के मुख्यमंत्री कौन है एक नाथ शिंदे और माराष्ट के राजपल कौन है रमेश बैस next question है कौन सी राज्य सरकार सितंबद दोजा तेस में बाल विवा के खिलाप आभिहाई शुरू करेगी और इस question का सही आंसर हो जाएगा option A असम तो असम राज्य सरकार सितंबद दोजा तेस में बाल विवा के खिलाप आभिहाई शुरू करेगी अब असम जो राज्ज है इसकी राइदानी क्या है? देशपर असम के मुख्यमंत्री कौन है? हेमंत विश्वा शर्मा और असम के राजपल कौन है? गुलाब चंद कटारिया नेक्ट कुशन है के सराज के मुख्यमंत्री जी ने हौकी की एशियाई चेमपेंश टॉफी के लिए कारवन जीरो टर्फ का उदगाटन किया है और इस कुशन का सई अंसर है आप्शिन बी तमिल लाडू तो तमिलनाडू के मुख्यमंत्री जी ने होकी की एशियाई चेमपेंशिप ट्रॉफी के लिए कारवन जीरो टर्फ का उदगाटन किया है इसका उदगाटन तमिलनाडू के मुख्य मंत्री स्री M.K. स्टालिन ने चेन नई की मेर राधक कर्षन स्टेडियम में किया और हीरो ए एशियन शेंपेशिप ट्रॉफी दोय या तेज का आयोईन तीन अगस से बारे अगस तक चेन नई में किया जाएगा अब तमिलनाडू जो राज्ज है तमिलनाडू की राईधा नहीं किया है चेन नई तमिलनाडू के मुख्य मंत्री कौन है M.K. स्टालिन और तमिलनाडू के राजपल कौन है R.N. रवी अब next question है हाल ही में United Kingdom यानि UK के Professor IPCC यानि Intergovernmental Panel of Climate Change के अध्यच कौन चुने गए है और इस question का सही answer है Option C जिम इसकी तो आप image में भी देख सकते हैं ये हैं जिम इसकी और यही United Kingdom यानि UK के Professor IPCC यानि Intergovernmental Panel of Climate Change के अध्यच चुने गए है next question है हाल ही में भारत ने इंडिया स्टेक साजा करने के लिए किस देश के साथ समझोता किया है तो इस question का सही answer है Option A पापुआ निव गिनी देश के साथ तो हाल ही में भारत ने इंडिया स्टेक साजा करने के लिए पापुआ निव गिनी देश के साथ समझोता किया है अब पापुआ निव गिनी जो देश है इसकी राइधा नहीं क्या है Port Morrisby और पापुआ निव गिनी की मौद्रा क्या है और पापुआ निव गिनी देश के पदहन मंती कौन है James Morapay Next question है हाल ही में अमेरका ने के इस देश के लिए 345 मिलियन डॉलर के सैन सायता पैकेज की गोशना की है इस पैकेज का उदेश ताइवान को चीन का मुकाबला करने में मदद करना है अब ताइवान जो देश है इसकी राइधानी क्या है ताइपेश शिटी ताइवान की मुद्रा क्या है निव ताइवान डॉलर और ताइवान की राष्टपती कौन है तसाई इंग वेएं नेश्ट कुशन है हाल ही में भारत की पहली ओनलाइन गेमिंग अकादमी किस राज़ में खुली है और इस कुशन का सही आंसर हो जाएगा ओप्शन ए मद्दपदेश में तो हाल ही में भारत की पहली ओनलाइन गेमिंग अकादमी मद्दपदेश राज़ में खुली है अब ये मद्दपदेश राज़ में खुली है तो जानते हैं मद्दपदेश राज़ के बारे में तो मद्दपदेश जो राज है इसकी राइधानी क्या है बोपाल मद्दपदेश के मुख्यमंती कौन है सिवराज से चोहान और मद्दपदेश के राजपाल कौन है मंगू भाई छगन भाई पटेल नेक्ट कुशन है हाल ही में कौन सा सेर वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम में शामिल होने वाला पहला भारती शेहर बन गया है तो इस कुशन का सई अंसर है ऑप्शन A बैगलरू तो हाल ही में भारत का बैगलरू शेहर वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम में शामिल होने वाला पहल बहाती शेहर बन गया है अब ये वर्ड सेटीज कल्चर फोरम क्या होता है ये सेरों का एक वेश्विक नेटवर्क है जो अनसंदान और खुफिया जानकारी साजा करता है और बहविश्य की शम्रद्धी में संस्कृति की भूमका का पता लगाता है अब पिछली वीडियो मैंने आपसे कुशन पूछा था वो क्या पूछा था कि पारम पर एक मूल्यों की रच्छा के लिए जुलाई दो या तेईस में कीस देश ने लिंग परवर्तन और ट्रांसजेंडर विवाः पर प्रतबंद लगाया है तो इस कुशन का सही अंसर था अप्शन सी रोस तो पारम पर एक मूल्यों की रच्छा के लिए जुलाई दो या तेईस में रोस देश ने लिंग परवर्तन और ट्रांसजेंडर विवाः पर प्रतबंद लगाया है अब आपके लिए आज का कुशन है जुलाई दो या तेईस में किस राज्जी ने डॉ जेवानी ब्रत्ती की आयू वासट वर्स से बढ़ाकर 65 वर्स कर दी है तो इस कुशन का सही आंसर आपको कमेंड में बताना है अगर आपको ये वीडियो आज की हेलफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास जरूँ खियर करना और अगर आप इस चैन